purani pension पर मुख्यमंत्री के झूठ से कम नहीं होगा कर्मचारियों का मनोबल, सतपाल सिंधु ने कहा। उन्नीस फरवरी को शिक्षा विभाग के एक लाख कर्मचारी सीएम आवास घेराव में लेंगे हिस्सा। राजस्थान सरकार द्वारा purani pension बंद करने वाले मुख्यमंत्री के झूठे बयान पर प्रतिक्रिया देते हुए हसला राज्य अध्यक्ष सतपाल सिंधु ने कहा कि purani pension के मुद्दे पर मुख्यमंत्री व उप मुख्यमंत्री आधारहीन बयानबाजी कर रहे हैं। एक प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा purani pension पर बिना आधिकारिक आंकड़ों के बयान देकर कर्मचारियों को गुमराह करना अत्यंत निंदनीय है। उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला को भी ओपीएस पर कर्मचारियों को नफा नुकसान समझाने से पहले एक बार अपनी चुनावी घोषणा पत्र पढ़ लेना चाहिए। कर्मचारियों से वादा खिलाफी कर सत्ता सुख भोगने वाले उप मुख्यमंत्री अपने चुनावी घोषणा पत्र में purani pension बहाल करने का वादा भूल गए हैं। राज्य अध्यक्ष सिंधु ने बताया कि एनपीएस किसी भी तरह से कर्मचारियों और प्रदेश के हित में नहीं है। एनपीएस में जबरदस्ती 10% कर्मचारियों के वेतन और 14% सरकारी खजाने से कुल 24% राशि शेयर बाजार और बड़े पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाने के लिए बाजार में लगाई जा रही है, जिसमें न तो निश्चित रिटर्न्स है और न ही निश्चित पेंशन का कोई प्रावधान किया गया है। इसके अलावा एनपीएस में महंगाई भत्ते और मेडिकल सुविधा भी नहीं दी जा रही है। कर्मचारियों की ताकत को कम आंकने वाले कई राज्यों की सरकारें चुनाव में मुंह की खाकर हार चुकी है। हसला के प्रदेश प्रेस सचिव अजीत चंदेलिया ने कहा कि कर्मचारियों द्वारा 19 फरवरी को मुख्यमंत्री आवास का घेराव को घोषणा की गई है, जिसमें प्रदेश के शिक्षा विभाग कार्यरत एक लाख से ज़्यादा कर्मचारी शामिल होंगे।